असलाम लेक्म स्टूडेंट्स, वेलकम बैक टू मै चैनल, जी स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे किस तरह से हम वान को प्रोपर फ्रेक्शन में एड़ कर सकते हैं, तो आपने क्या करना है कि जो हमारा डिनॉमिनेटर है, उसको नियूमिरेटर में प्लस करना है 5 प्लस 3 करेंगे 8 हो जाएगा और यह वाला 5 ऐसे ही नीचे आजएगा तो यह हमारा इस question का answer आगया यह काम सिरफ हम proper fraction के लिए कर सकते हैं next देखें next में भी हम इस तरह से ही करेंगे 11 में 7 प्लस करेंगे 18 आजएगा और नीचे वाला 11 ऐसे आजएगा अब यह next question है यह आपने मुझे करके इसका answer comment section में बताना है बहुत ही easy method है और यह काम सिरफ हम proper fraction में कर सकते हैं जब हमने proper fraction में one को add करना हो अगर आपको मेरी यह वीडियो अच्छी लगया तो मेरी वीडियो को लाइक करें शेयर करें अगर मेरे चैनल पर नहीं है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें अब मैं आप से मिलूंगे अपनी नेक्स वीडियो में अला हाफीज